तो जैसे कि आपको पता है कि ईरान के जो drones हैं उन्होंने Ukraine के जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है उनको तबाह करना शुरू कर दिया है। वैसे ईरान तबाह नहीं कर रहा है, ईरान ने रूस को ये drones भेजे हैं और रूस उनको ऑपरेट करके Ukraine की जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है जैसे कि बिजली के खंभे, पावर प्लांट और दूसरे ब्रिज वगैरह, इन सबको तबाह कर रहा है। लेकिन अब ये बातें निकल कर सामने आ रही है कि अमेरिका और जो दूसरे यूरोपियन देश हैं और उसके सहयोगी देश हैं उनके बने हुए कंपोनेंट ही ईरान में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो आप खुद सोच सकते हैं कि ये किस तरह का दोगलापन है। तो आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करते हैं, लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं।
तो CNN politics, US sanction firm involved in production and transfer of Iranian drones to Russia, यानी कि अमेरिका ने यहाँ पर उन फर्मों को सैंक्शंस कर दिया है जो ईरान को हेल्प करती थी प्रोडक्शन में और उसके ट्रांसफ़र में जो रशिया को जा रहे थे। और इसी तरह से AP news, US sanction firms over Iranian drones transfer to Russia, 16 नवंबर का ये आर्टिकल है। तो जैसे कि आपको पता है कि रूस और Ukraine के बीच में, दोनों के बीच में काफ़ी तगड़ा वॉर देखने को मिल रहा है, जहां पर ईरान से ड्रोन हासिल करके रूस Ukraine के क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को काफ़ी ज़्यादा बर्बाद कर रहा है। और आज के समय में Ukraine के बहुत सारे इलाके अंधेरे में डूबे हुए हैं, वहाँ पर कोई बिजली नहीं है। और इन क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को हिट करने के लिए रूस ईरान के ख़तरनाक ड्रोन इस्तेमाल कर रहा है, जो रूस के लिए काफ़ी ज़्यादा सस्ते भी हैं और रूस की सिक्योरिटी इकोनॉमी के लिए ईरान के सस्ते ड्रोन काफ़ी ज़्यादा मददगार भी साबित हो रहे हैं। और ईरान के इसी रोल को देखते हुए अमेरिका ने इस पूरे ड्रोन प्रोग्राम से जुड़े हुए लोगों और कंपनियों को सैंक्शंस किया ताकि ईरान रूस को किसी भी तरह की कोई भी ड्रोन की सप्लाई ना कर पाए। लेकिन मैं आपको बता दूं कि रूस और ईरान के बीच कैस्पियन सी से डायरेक्ट लिंक है। आप देख सकते हैं कि कैस्पियन सी पर इन देशों के पास पोर्ट्स है, जहां पर रशिया के पास एक पोर्ट है अस्त्राखान और लगान भी है शायद, और इसके बाद ईरान में भी दो पोर्ट हैं जो दोनों की सीमाएं कैस्पियन सी से मिलती है, तो डायरेक्टली यहाँ पर जो है ट्रेड हो सकता है। और इसके अलावा कैस्पियन सी के आसपास मौजूद देशों में किसी भी देश के में अमेरिका का कोई भी सैन्य अड्डा भी नहीं है, तो ऐसे में ईरान डायरेक्टली ही रूस को ड्रोन सप्लाई कर सकता है। तो यूएस फ्रस्ट्रेशन में ईरान पर सैंक्शंस लगा रहा है, जबकि इससे कुछ फ़र्क भी नहीं पड़ेगा। लेकिन ये चीज़ ये दिखा रही है कि अमेरिका Ukraine के साथ है और रूस के खिलाफ है। लेकिन यहाँ पर अमेरिका का मास्क उतर गया है और यहाँ पर ये बात सामने निकल कर आ रही है कि ईरान के ड्रोन में जो पार्ट्स लगते हैं, जो components लगते हैं, उनमें से बहुत सारे पार्ट्स, मैं कहूँ तो मोस्टली पार्ट्स, ज़्यादातर पार्ट्स अमेरिका और यूरोप से आए हैं और जो भी अमेरिका के सहयोगी देश हैं वहाँ से आए हैं, वो भी ऐसे वक्त में जब ईरान पर कई दशकों से सैंक्शंस लगे हुए हैं। आप देख सकते हैं कि एशिया टाइम्स का आर्टिकल है 10 नवंबर का, US tech powers Iran killer drone in Ukraine, यानी कि ईरान जो ड्रोन बना रहा है, किलर ड्रोन जो तबाही मचा रहा है Ukraine में, उसमें यूएस की टेक पावर लगी हुई है। आप देख सकते हैं कि जो देश दूसरे देशों को लेक्चर झाड़ता है वो खुद ही यहाँ पर इस तरह की हरकतें कर रहा है। और आगे मैं बताता हूँ कि ऐसा क्या हो रहा है।
तो देखिए, ईरान का मुहाजिर सिक्स ड्रोन है ये, जो मल्टीपर्पज़ ड्रोन है और ईरान ने इसे भी शाहिद 136 के साथ रूस को बेचा है। वैसे ये ड्रोन देखने में काफ़ी हद तक तुर्की के बायरख्तार टीवी टू ड्रोन से मिलता जुलता है और इंटरनली भी काफ़ी मिलता जुलता है, क्योंकि दोनों में ही रोटैक्स इंजन का इस्तेमाल किया जाता है। अब अगर मैं रोटैक्स इंजन की बात करूँ तो ये इंजन एक ऑस्ट्रिया की कंपनी बनाती है रोटैक्स, लेकिन इसे अमेरिका और कनाडा की कंपनी ओन करती है, जिसमें आपने अमेरिका की कंपनी बम्बार्डियर का नाम सुना होगा, जो मेट्रो ट्रेन्स भी बनाती है इंडिया में और बहुत सारे उसके दूसरे बिजनेसेस भी हैं, दूसरे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भी है, तो वो कंपनी इसको ओन करती है। और इसके इंजन काफ़ी ज़्यादा फेमस इंजन होते हैं जो एविएशन में और मोटरसाइकिलों तक में इस्तेमाल किए जाते हैं। और इस बारे में कंपनी से पूछा गया कि आपका इसके बारे में क्या कहना है, क्योंकि आपके इंजन जो है इन ड्रोन में मिले हैं, तो, तो कंपनी ने यहाँ पर यह कहा है कि उसने ना तो कोई ऑथराइजेशन दी है और ना ही किसी डिस्ट्रीब्यूटर से ऐसा कोई भी इंजन को यूएवी बनाने में सप्लाई करने को कहा है। हालांकि देखा जाए तो कंपनी ने ये नहीं कहा है कि उसने ये इंजन ईरान या रूस को बेचे हैं, लेकिन रोटेक्स कंपनी ने अपना सर्विस सेंटर को ईरान में ज़रूर खोला था। यानी कि इसका मतलब है कि उसने यहाँ पर ईरान में सर्विस सेंटर खोला है तो यहाँ पर कोई ना कोई से तो इंजन बेचे होंगे, तो यहाँ पर इसी वजह से इसकी शक की सुई जो है रोटेक्स पे जा रही है। वैसे देखा जाए तो इससे पहले भी ये कंपनी स्पॉटलाइट में आई थी जब अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच युद्ध हुआ था नागोर्नो काराबाख को लेकर, तो तब अजरबैजान ने तुर्की के बायरख्तार ड्रोन का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया था और उसमें भी रोटेक्स का ही इंजन लगा था। हालांकि देखा जाए तो इस कंपनी में कनाडा की कंपनी की हिस्सेदारी भी है, तो कनाडा की सरकार के दबाव में आकर रोटेक्स ने अपने इंजन की सेल तुर्की को बंद कर दी थी, जो बाद में शुरू भी हो गई थी। और ये है वो इंजन रोटेक्स का जो ईरान के ड्रोन में पाया गया था। लेकिन इन सब चीज़ों के बाद भी ना तो कनाडा की सरकार और ना ही अमेरिका की सरकार ने अभी किसी भी तरह की कोई इन्वेस्टिगेशन की इजाज़त दी है, कोई सबूत ही नहीं है इन्वेस्टिगेशन का, ताकि ये पता लगाया जा सके ऐसे इंजन ईरान को कैसे मिल रहे हैं। क्योंकि देखा जाए तो ईरान पर अभी काफ़ी लंबे समय से सैंक्शंस लगे हुए, तो इस तरह की चीज़ें अगर सामने निकल कर आती हैं तो इन्वेस्टिगेशन तो करनी चाहिए ही, लेकिन इन्होंने नहीं की और ना ही किसी भी तरह का कोई डॉक्यूमेंट देखा गया, कोई एग्जामाइन ही नहीं किया डॉक्यूमेंट, और ना ही किसी तरह का एग्रीमेंट को भी एग्जामाइन किया गया। और इतना ही नहीं, जो सर्विस सेंटर ईरान में चल रहा है उसे बंद करने के लिए भी ना तो अमेरिका ने कहा है और ना ही कनाडा ने कहा है और ना ही ऑस्ट्रिया ने कहा है। अगर ये दोनों देश चाहते तो रोटेक्स को ऑर्डर दे सकते थे कि भाई अब आपकी दुकान ईरान में नहीं चलने वाली, बंद करनी पड़ेगी, लेकिन ऐसा नहीं कहा उसने। और ईरान अब लगातार ड्रोन बना रहा है और उसे रूस को बेच रहा है। और इतना ही नहीं, यूक्रेन ने अभी तक जितने भी ड्रोन मारे हैं उनके ऊपर उड़ते हुए जा रहे थे तो मार दिए होंगे, और उनमें से पिछहत्तर परसेंट तक में कंपोनेंट जो मिला है वो अमेरिका में बना हुआ मिला है। और ये बात वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में भी सामने निकल कर आई है और ये रिपोर्ट कई सारे ड्रोन को एग्जामिन करने के बाद बनाई गई है। और इतना ही नहीं, एक मोहाजिर सिक्स ड्रोन को तो हवा में उड़ते हुए हैक कर लिया गया था, जिसे सही सलामत बिना किसी नुकसान के इंटैक्ट उतारा गया था और उसे भी एग्जामिन किया गया था, क्योंकि उसमें तो सारे का सारा पूरा का पूरा ड्रोन ही उनके पास आ गया था ना, तो कोई सी चीज़ इंटैक्ट ही नहीं हुई। जिससे ये बात सामने निकल कर आई कि इस ड्रोन में 200 टेक्निकल कंपोनेंट अमेरिकन में बने थे और वन थर्ड कंपोनेंट जापान में बने थे।
और इतना ही नहीं, Ukraine की इंटेलिजेंस ने ये कहा है कि ड्रोन में जो थर्मल इमेजिंग कैमरा लगे हुए हैं वो सिएरा ओलंपिक टेक्नोलॉजीज ने बनाए हैं, जो अमेरिका के ओरेगॉन स्टेट में बेस्ड है। और इसके अलावा मोहाजिर सिक्स ड्रोन में जो माइक्रोचिप पाई गई है वो अमेरिका की कंपनियों की है। दो कंपनियां आ रही हैं, जिसमें एक कंपनी है कैलिफोर्निया की लीनियर टेक्नोलॉजीज, तो दूसरी है एनालॉग डिवाइस इनकॉर्पोरेशन, जो अमेरिका के मैसाचुसेट में एक सेमीकंडक्टर बनाने वाली कंपनी है। और इसी तरह से बहुत सारे कंपोनेंट अमेरिका और उसके सहयोगी देशों द्वारा बनाए गए हैं, जैसे कि जर्मनी, जापान और ऑस्ट्रिया। अब ये चीज़ नहीं पता कि कंपोनेंट ईरान के पास कैसा है, लेकिन अगर ये देश चाहते तो इसकी सप्लाई ईरान को रोक सकते थे, और अगर ईरान इलीगली इन्हें हासिल करता तो इन्वेस्टिगेशन करने की इजाज़त तो उनको दी जाती ना, ताकि ऐसा कुछ आगे ना हो। और इससे ईरान की सप्लाई तो रुकती, लेकिन इस चीज़ की सप्लाई रशिया को भी रुक जाती, क्योंकि यहाँ से डायरेक्टली रशिया को ही जाने हैं ये drones, तो रशिया को नहीं मिलते अगर बनते नहीं तो। तो इस तरह से रशिया के पास कुछ शॉर्टेज हो जाती drones की। लेकिन सवाल ये आता है कि ईरान रूस को अपने ड्रोन क्यों सप्लाई कर रहा है, क्यों बेच रहा है? तो देखिए, इस मामले में बहुत सारे एक्सपर्ट ने यही बात की है कि इस समय दोनों देश बहुत ही ज़्यादा सैंक्शंस का सामना कर रहे हैं अमेरिका के, और दोनों के जो दुश्मन देश है वो भी सेम ही है, अमेरिका ही है। तो ऐसे में कॉमन बात सामने निकल कर आ रही है और वो दोनों देशों को करीब ला रही है, और दोनों देशों के रिलेशंस भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो रहे हैं इस चीज़ को देखते हुए। और इतना ही नहीं, ईरान ऐसा करके ऑयल के साथ साथ अपने हथियारों को भी एक्सपोर्ट करना चाहता है। और इन सब के अलावा ईरान को अपने हथियार टेस्ट करने के लिए एक लाइव बैटल ग्राउंड भी मिल गया है, जहां पर वो अपने डिफरेंट वेपन्स को टेस्ट कर सकता है, जिससे ईरान अपने ड्रोन को और बेहतर बना सकता है। तो यहाँ पर Ukraine की बर्बादी में ईरान का एक बड़ा हाथ है, और ईरान के साथ साथ अमेरिका का और दूसरे पश्चिमी देशों का बहुत बड़ा हाथ है।
आप मेरे Instagram पर भी जुड़ सकते हो। आप सिंपली जाइए Instagram में और सर्च कीजिए आई अंडरस्कोर Imran Siddiqui और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर भी सेम ही यूज़र नेम है आई अंडरस्कोर Imran Siddiqui. तो दीजिए मुझे इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कीजिए। Thank you for watching, I really appreciate your precious time. God bless you all. Now signing off.